26 माई को नागिन 3 ओफ एर हो गया ऐसे में जहां फैन्स इस बात से निराश हो गए तो वही नागरानी बेला अब खुशी में छुट्टियों पर निकल गई है जी हाँ नागिन के खत्म होते ही बेला की छुट्टियां शुरू हो गई है अब भाई जाहिर सी बात है कि नागिन 3 को बहतर बनाने के लिए सुर्भी ने भी काफी मेहनत की थी ऐसे में अब मेहनत की है तो थकान तो होगी ही यही वज़ा है कि अपने थकान को दूर फगाने के लिए सुर्भी विकेशन मोड में आ गई आपको बता दें कि अपसे कुछ टाइम पहले ही सुर्भी ने अपने सोशल मीडिया पर अपने विकेशन्स की इन तस्वीरों को शेर किया है जिसमें वो स्काइडाइविंग कर दिन लज़र आ रही है आप भी देखिए सुर्भी की ये तस्वीरें सुर्भी ने अपना हॉलिडे डेस्टिनेशन स्विचर लैंड को बनाया है स्विचर लैंड में सुर्भी ने आसमान की सेर का खूब लुथ उठाया और उनकी ये तस्मीरे भी इसी बात का सुबूत है अपने पैरेग्लाइडिंग वाले इस वीडियो को सुर्भी ने कैप्शन दिया है नागिन के बाद अब मैं चील की तरह आसमान में उड़ रही हूँ पैरेग्लाइडिंग करते वग सुर्भी के चेहरे के खुशी साब देखी जा सकती है आपको बता दें कि सुर्भी के अलावा उनकी नागिन दोस्त अनिता हस्ननदानी भी वियतनाम में अपने पती के साथ हॉलिडे इंजॉय कर रही है बहां से वो भी अपने इंस्टाग्राम हैडल पर तस्वीरे और इंस्टा स्टोरी पर खुब सारे वीडियोज भी शेयर कर रही है तस्वीरे देखकर अप कहना गलत नहीं होगा कि सुर्भी अपने इस हॉलिडे को खुब एंजॉय कर रही है और नागिन के खत होने के बाद अपना विकेशन सेलिब्रेट करके वो अपनी ठकान भी बखुबी दूर कर रही है तो अब आपको कैसी लगी सुर्भी कि ये तस्वीरे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं